दोस्तों ज़रा इस ओवरलॉक मशीन की सिलाई को देखिए, ये एकदम प्रॉपर और परफेक्ट सिलाई है। अब आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, देखिए आप किसी भी ओवरलॉक मशीन की सिलाई को यहाँ से बड़ी कर सकते हैं। देखिए ये जो स्क्वायर बन रहा है इसको बड़ा कर सकते हैं। सिलाई को बड़ी कैसे करना है ये वीडियो ऑलरेडी मैंने बना के रखा है। आप यहाँ से किसी भी मशीन की सिलाई को, किसी भी मशीन की चाल को बड़ी या छोटी कर सकते हैं। ये जो सिलाई है इसे बड़ी कर सकते हैं, छोटी कर सकते हैं। ये रहा वीडियो मैंने बना के रखा है। अब आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किसी भी ओवरलॉक मशीन की सिलाई को यहाँ से चौड़ा कैसे करें, सिलाई बड़ी कैसे करें। ऐसे तो बहुत वीडियो आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे, लेकिन आज तक यूट्यूब में किसी ने ये वीडियो नहीं बनाया है कि आप ओवरलॉक मशीन की सिलाई को यहाँ से चौड़ा कैसे कर सकते हैं, यहाँ से बड़ा कैसे कर सकते हैं, छोटा कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में यही मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि, कि आप अपने ओवरलॉक मशीन में ये जो सिलाई है इसे बड़ा या छोटा, चौड़ा कैसे कर सकते हैं। बहुत सिंपल ट्रिक है, लेकिन यूट्यूब पे अभी तक किसी ने ये वीडियो डाला नहीं है। ये फर्स्ट टाइम है कि मैं आपको ये वीडियो दे रहा हूँ। मेरे पास बहुत सारे कस्टमर आते हैं जिनको अपने ओवरलॉक मशीन में ये जो सिलाई है वो चौड़ी चाहिए, बड़ी चाहिए, तो वो कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए, आपको कुछ अच्छा जानने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये मशीन के कुछ स्पेयर पार्ट्स खोल लेते हैं ताकि आपको सिलाई चौड़ी कैसे करनी है वो बता पाऊँ। ये दो धागे का मशीन है, तीन धागे के मशीन में भी मैं जो प्रोसेस बता रहा हूँ सेम प्रोसेस आपको फॉलो करनी है। ये दोनों ब्लेड भी निकाल लेते हैं ताकि आपको प्रॉपर पता चले। और ये मशीन की प्लेट जो है उसे भी निकाल लेते हैं।
ये आगे का कवर ये भी निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, किसी भी ओवरलॉक मशीन की सिलाई को यहाँ से चौड़ा करना चाहते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है ये बैठक। देखिए ये बैठक यहाँ पे लगी होती है, देखिए ये रही, ये है बैठक और ये ये पूरा पार्ट है, ये ऐसे लगता है और यहाँ पे एक पेच लगता है। देखिए ये रहा वो पेच। अब आपको सिलाई बड़ी करने के लिए क्या करना है मैं बताता हूँ। देखिए ये जो पेच है उसे ढीला कीजिए, ये मैंने उसे ढीला कर दिया। उसके बाद क्या करना है, देखिए आप जब भी आप जब भी ये पेच ढीला करेंगे तो ये बैठक है वो अंदर पर होती, देखिए ये बैठक हिल रही है, देखिए अंदर पर हो रही है। अब इसको कितना अंदर बार लेना है, बहुत ज़्यादा अंदर नहीं लेना है, थोड़ा ही अंदर लेना है। देखिए ये मैंने इसको थोड़ा अंदर ले लिया। अब इस इतना करके ये जो नीचे वाला पेच है उसे टाइट कर दीजिए। आपको क्या क्या ध्यान रखना है वो भी बताने वाला हूँ। आप अंदर बाहर करेंगे उतने से काम नहीं होगा। कई बार आप जब ये पैर लगाएंगे तब मेन प्रॉब्लम आता है, तो वो कैसे सॉल्व करना है सब कुछ मैं आपको बताता हूँ, बहुत डिटेल में बताने वाला हूँ। ये मैंने ये बैठक को थोड़ा अंदर ले लिया। अब इतना करने के बाद ये मशीन की प्लेट और सब लगा लेते हैं। देखिए ये मशीन की प्लेट लग चुकी है। अभी आगे का कवर है वो भी मैं लगा देता हूँ। देखिए एक बात बता दूँ, ये मैंने जो भी प्रोसेस किया, ये बैठक को ये बैठक को मैंने अंदर बार किया, वो मैं सभी स्पेयर पार्ट्स लगे होते तो भी कर सकता था, लेकिन मुझे आपको डिटेल में दिखाना था कैसे करना है, इसीलिए मैंने एक एक करके सभी स्पेयर पार्ट निकाल दिए हैं। देखिए ये आगे का कवर हो गया। अब सबसे पहले ये जो कटर है वो लगा लेते हैं। देखिए मैंने ये कटर लगा दी है। कटर एक बार चेक कैसे करनी है वो भी देख लीजिए। ये धागा बीच में रखिए और एक ही बार में धागा कट जाना चाहिए, तो कटर हमारी ओके काम कर रही है। ये आपको एक बोनस टिप्स दिखा दी। अब इतना करने के बाद ये पैर है उसे लगाते हैं। अब पैर लगाने के बाद फिर से हमें ये धागा लेके चेक करना है कि धागा कट रहा है कि नहीं। एक बार में धागा कट जाना चाहिए, उसका मतलब हमने पैर जो लगाया है वो प्रॉपर लगा है। ये हो गया।
अब सबसे मेन चीज़ है वो आपको अब दिखा रहा हूँ। देखिए हमने मशीन की ये जो बैठक है उसको थोड़ा अंदर खिसका लिया, उसके बाद क्या ध्यान रखना है वो आप ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखिए, देखिए ये जो सुई है वो ध्यान से देखिए। जब भी आप मशीन की बैठक अंदर लेते हैं तो इतना आपको ध्यान रखना है कि ये जो सुई है वो अंदर जाते टाइम ये प्रेशर फुट है उसके किसी भी पार्ट को टच नहीं होनी चाहिए। आप ध्यान से देखिए, सुई एकदम प्रेशर फुट के पास से जा रही है लेकिन टच नहीं हो रही है। देखिए ये देखिए, ये ध्यान से ये पॉइंट देखिए, देखिए ये कुछ लोग क्या करते हैं, ये अगर आप ये बैठक को ज़्यादा अंदर ले लोगे और फिर प्रेशर फुट लगाओगे तो प्रॉब्लम क्या होगा, आपकी सुई जो है ना वो कई बार आपकी सुई जो है वो कई बार ये प्रेशर फुट को यहाँ पे टच हो जाती है। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं है, इतना ध्यान रखना है आपको। देखिए जब भी सुई अंदर जा रही है तो प्रेशर फुट को टच नहीं हो रही है। एक सिलाई, एक मशीन की सिलाई बड़ी और छोटी कैसे होती है, देखिए प्रेशर फुट का एक मशीन की सिलाई बड़ी और छोटी कैसे होती है वो मैं आपको सिंपल भाषा में समझा दे। देखिए ये प्रेशर फुट है, अब सुई जो है, सुई वो ऐसे ऐसे अंदर जाती है, देखिए ऐसे ऐसे अंदर जाती है। अब कोई सिलाई बड़ी या छोटी कैसे होती है, ये सुई जो है वो इतना नज़दीक से अंदर जाती है। किसी भी मशीन की सिलाई को चौड़ी कैसे करना है, देखिए ये आपको जो ये प्रेशर फुट का यहाँ पे गैप दिख रहा है, देखिए ये जो गैप दिख रहा है आपकी मशीन की सुई, ये जो पार्ट है देखिए ये पतला वाला जो पार्ट है, ये ये पतला वाला जो पार्ट है, सुई जितना नज़दीक रहेगी ये पार्ट के, सुई जितना नज़दीक रहे, देखिए सुई जितना नज़दीक रहेगी उतनी सिलाई छोटी आएगी। देखिए ये सुई नज़दीक रहेगी, सिलाई छोटी आएगी। हमें क्या करना है, सुई को ये साइड ले जाना है, सुई को ये पार्ट है ये साइड ले जाना है। उसका मतलब आप जब भी ये मशीन की बैठक है उसे धक्का मारेंगे तो ऑटोमेटिक सुई जो है वो ये पार्ट से यहाँ पे ऐसे शिफ्ट हो जाएगी, तो आपके मशीन की सिलाई चौड़ी हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। अब मैंने ये मशीन का बैठक जो है उसको यहाँ पे सरका लिया है, ये भी चेक कर लिया है कि सुई प्रेशर फुट को टच नहीं हो रही है। इतना ही आपको करना है। अब मैं ये लगा देता हूँ। उसके बाद आपको फाइनल मशीन की सिलाई कैसे आती है, पहले कैसी सिलाई आती थी, अभी कैसी सिलाई आती है, कितना चेंज हुआ सिलाई में, सब कुछ बताता हूँ। तो मैंने इस मशीन में धागा डाल दिया है। अगर ओवरलॉक मशीन में धागा कैसे डालते हैं आपको पता नहीं है, बहुत डिटेल में जानना है तो ये रहा वीडियो। मैं लास्ट में उसकी लिंक दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, आप जाके देख लेना। एक मशीन में धागा कैसे डालते हैं, आप क्या गलती करते हैं, वो सब आपको पता चल जाएगा। तो चलिए अब फाइनल ट्रायल लेते हैं। देखिए ये है पुरानी सिलाई, अब मैं नई सिलाई करके दिखाता हूँ, आपको पता चलेगा कितना डिफरेंस है सिलाई में। देखिए ये है बड़ी सिलाई, आपको दोनों का डिफरेंस दिखाता हूँ। देखिए ये पुरानी सिलाई है, देखिए दोस्तों ये आगे वाली है, ये ये पुरानी सिलाई और ये पीछे वाली नई सिलाई। ध्यान से देखिए दोनों की चौड़ाई में डिफरेंस देखिए, ये चौड़ाई थोड़ी बड़ी हो गई है, ध्यान से देखिए। तो बहुत लोग मशीन चलाते थे जिसमें उनको ये मशीन की सिलाई यहाँ से चौड़ी चाहिए, बड़ी चाहिए होती है, तो वो कैसे करना है मैंने आपको दिखा दिया। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपके कुछ सवाल रहते हैं, आप मैंने जो बताया वो स्टेप फॉलो करते हैं और कुछ प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट में लिख के भेजिए या फिर इंस्टाग्राम पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगा। तो इस तरह आप एक ओवरलॉक मशीन की सिलाई को यहाँ से चौड़ी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.